क्या आप जानते हैं भगवान शिव Shamshan में क्यों रहते हैं? धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ब्रह्मा जी सृष्टि का सृजन करते हैं, विष्णु जी पालन और महादेव संहार। अर्थात जब मनुष्य अपनी सभी मर्यादाओं को तोड़ने लगता है तब Shiv जी संहार कर देते हैं, क्योंकि Shamshan में सब कुछ भस्म हो जाता है। तो Shiv जी ने अपना निवास ऐसे स्थान को बनाया जहां मानव शरीर और उससे बंधे रिश्ते, मोह माया सब कुछ नष्ट हो जाता है और हमारी आत्मा परमात्मा में समा जाती है। उस प्रतीक्षा में हमारे प्रभु वहां धुनी रमा कर बैठ जाते हैं। वो हमें ये संदेश देना चाहते हैं कि ये संसार नश्वर है, इसकी मोह माया में मत उलझो। इस जन्म में जो कर्तव्य मिल गए हैं उनका निर्लिप्त भाव से निर्वहन करो, परंतु Shamshan में अंतिम पड़ाव होगा, इसलिए इन कर्तव्यों को पूर्ण करते हुए वैराग्य धारण करो। जैसा एक वैरागी को किसी वस्तु की लालसा नहीं होती, वैसे ही किसी सुख सुविधा, रिश्ते नाते, बंधनों से मुक्त रहो। अंत समय में किसी चीज का मोह होने से आत्मा उसी में चली जाती है। बस भगवान Shiv को हृदय में धारण करो, जिससे हमारी आत्मा सीधा परमात्मा में लीन हो जाए। हमारे भगवान का एक निवास कैलाश में माना जाता है। वो एक ऊंचाई पर स्थित एकांत स्थली हैं। मनुष्य के लिए दुर्गम होने के कारण वहाँ शांति का वातावरण रहता है, इसलिए कैलाश पर वो सुविधापूर्वक रूप से ध्यान मग्न रहते हैं। ऐसी ही दूसरी जगह Shamshan है जहाँ पूर्ण एकांत होता है, वहाँ भी लोग कम आते हैं। यहाँ भी भगवान बिना अवरोध के ध्यान लगा सकते हैं। भगवान की माता पार्वती जैसी अपूर्व सुंदरी अर्धांगिनी, गणेश जी, कार्तिकेय जैसे आज्ञाकारी पुत्र, नंदी जैसा गणाध्यक्ष, इतना सुंदर परिवार होते हुए भी भगवान सांसारिक नहीं हैं, बंधनों से पूरी तरह मुक्त हैं। कोई श्रृंगार नहीं, कोई वस्त्र नहीं, कोई आडंबर नहीं। सीधे साधे भस्म लपेट ली, खाल लपेट ली और गले में नाक पहन लिया, मुंडमाला पहन ली। अब बैठ गए वैरागी बनकर, जिससे ये उदाहरण रख सकें कि महादेव होकर इतना सुंदर परिवार जिसका पूरा विश्व पूजा उपासना करता है, कोई मोह नहीं। जो लोग पाप करते हैं उनके पाप कर्मों का फल भोगना बचा रहता है, वे प्रेत योनि को प्राप्त होते हैं, इसलिए इनको दंड भी वो ही देते हैं। इसलिए Shiv को भूत प्रेतों का देवता भी कहा जाता है। भगवान ने इन पर भी कृपा कर इन्हें अपना गण बना लिया है।
यह जो भूत प्रेत हैं वह कुछ और नहीं बल्कि सूक्ष्म शरीर का प्रतीक हैं। भगवान शिव का यह संदेश है कि हर तरह के जीव जिससे सब घृणा करते हैं या भय करते हैं, वे भी Shiv के समीप पहुंच सकते हैं। केवल शर्त यह है कि वे अपना सर्वस्व Shiv को समर्पित कर दें। जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। साथ ही D5 channel Hindi subscribe करना ना भूलें। ज्योतिष कोई टोना टोटका नहीं है, एक विद्या।
जोशी है कोई जादूगर नहीं है आपका अच्छा सलाहकार।
कैसे कर सकते हैं आप अपनी समस्याओं का हल इस विद्या को जानकर?
ये कोई भ्रम नहीं, एक साइंस।
आपके ग्रहों में छिपा है आप ही की समस्याओं का हल।
तो देर किस बात की?
आइए देखते हैं अपना प्रोग्राम ज्योतिष एक विद्या।